हमने दो दिनों पहले एक video देखी थी, एक लेडी कार में बैठी है और सिर पकड़ा हुआ है। कहा जा रहा है कि ये video गौरी खान की है और उस दिन की है जिस दिन aryan khan का फैसला सुनाया गया और उनको कोर्ट ने 14 डेज की जुडिशियल कस्टडी में भेजा। कहा गया कि गौरी खान उस दिन कोर्ट में मौजूद थी और अपने कार में बैठकर फूट फूट कर गौरी खान रोई। कुछ कैमराज ने गौरी खान को कैप्चर भी किया और उन्होंने अपने हाथ से अपना मुंह ढका हुआ था। अब एसआरके को लेकर खबर आ रही है। एसआरके अपने बेटे के केस पर पल पल की नजर रख रहे हैं। जिस दिन सुनवाई हो रही थी उस दिन भी ट्राइडेंट होटल में बैठकर एसआरके कोर्ट प्रोसीडिंग्स की अपडेट ले रहे थे। और अब खबर आई है कि एसआरके काफ़ी दुखी है, बहुत टूट गए हैं बेटे के इस मामले में फंसने से और ना प्रॉपर सो रहे हैं ना ही प्रॉपर खा रहे हैं। एसआरके का एक दोस्त जो उनसे मिलकर आया है उसने एक मीडिया में कोट करते हुए बताया कि शाहरुख बाहर से अपने आप को काम और शांत दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अंदर से वो टूट गए हैं, चकनाचूर हो गए हैं। शाहरुख के लिए कहा जाता था कि वैसे भी शाहरुख चार घंटे की ही नींद लेते हैं, लेकिन आर्यन के जेल जाने के बाद अब वो नींद भी कहीं चली गई है। जो लोग शाहरुख को किंग खान कह रहे थे, किंग खान कहाँ के किंग खान, अब तो वो एक हेल्पलेस फादर हैं जिनका तेईस साल का बेटा बॉलीवुड इंडस्ट्री में नाम कमाता उससे पहले ही ड्रग्स मामले में फंस गया है और इस वक्त जेल में है। शाहरुख मन्नत में बैठे हैं, मुंबई के one of the costliest house में रहकर भी वो अपने बेटे के लिए कुछ नहीं कर पा रहे। तो अभी जो शाहरुख की हालत हो रही है उस हिसाब से वो एक हेल्पलेस फादर है, किंग खान नहीं। शाहरुख आर्यन से भी मिले। आर्यन से मिलने के बाद आर्यन उनको देखकर फूट फूट कर रोया। ncb के office से भी लैंडलाइन से आर्यन ने शाहरुख को कॉल किया था, तब भी वो रोया। shahrukh khan ने अपने सारे शूट्स कैंसिल कर दिए हैं। हाल ही में विमल के ऐड के लिए शूट होना था, अजय देवगन सेट पर मौजूद थे और 40-50 बाउंसर्स को बुलवा कर रखा था कि शाहरुख आने वाले हैं। ऐसे में तीन चार बजे तक शाहरुख नहीं आए और उन्होंने एंड मोमेंट पर शूट कैंसिल कर दिया।